Good morning friends, स्वागत है आप सबों का bpsc aur Hum पर। और आज इस चैनल पे आइए हम लोग सेट नंबर तेरह पे प्रैक्टिस करेंगे। bpsc aur Hum इस चैनल का नाम है, आप इस चैनल को सर्च करके सब्सक्राइब कर लेंगे तो इस पे आपको बहुत सारे सेट्स मिल जाएंगे। यहाँ पे कंटिन्यूअसली सेट्स अपलोड होते हैं जो कि आपके एग्ज़ाम में बहुत ही हेल्पफुल साबित होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सेट डिस्कशन नंबर थर्टीन है, डॉक्टर रजनीश कुमार का है, जैसा कि मैंने बता रखा है पहले ही। और प्रीवियस के और भी सेट्स देखने के लिए आप प्रीवियस वीडियोस में जा कर के देख सकते हो, इनबॉक्स में लिंक होगा तो वहाँ से भी आप देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन भारतीय इतिहास और संस्कृति से है, जिसमें पहला क्वेश्चन कह रहा है शतपथ ब्राह्मण किससे जुड़ा हुआ है। शतपथ ब्राह्मण जो है यह यजुर्वेद से जुड़ा हुआ है। आंसर हो जाएगा यजुर्वेद। और यजुर्वेद से और कई कौन कौन से ब्राह्मण जुड़े हुए हैं, तो तैत्रेय है, तैत्रेय ब्राह्मण है एक, ठीक है। उसके बाद आरण्यक ब्राह्मण भी है, आरण्यक, और उसके अलावे है बृहदारण्यक। तो ये सब क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा, बृहदारण्यक, तैत्रेय, आरण्यक और बृहदारण्यक, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं, वैशेषिक दर्शन के रचनाकार। वैशेषिक दर्शन, तो वैशेषिक दर्शन के रचनाकार हैं कनाद या उलुक, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है, कजाद दिया हुआ है, कनाद होगा, कनाद या उलुक, उलुक कनाद, ठीक है। नेक्स्ट है जैन धर्म के अंतिम या चौबीसवें तीर्थंकर और इस धर्म के वास्तविक संस्थापक महावीर का प्रतीक है। तो महावीर का प्रतीक जो है वह सिंह है, अर्थात शेर। तो महावीर का प्रतीक चिन्ह सिंह है। नेक्स्ट है निम्बार्क संप्रदाय किस धर्म से संबंधित है। निम्बार्क संप्रदाय जो है यह वैष्णव धर्म से संबंधित है। पाटलिपुत्र यानी कि पटना नगर की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है। पटना की स्थापना की अगर बात की जाए तो पटना की स्थापना सम्राट उदयन ने की थी, ठीक है। और उदयन ने इसे अपनी राज राजधानी पहले जो कि राजगृह थी, तो राजगृह से पाटलिपुत्र लेकर के आते हैं और उन्होंने ही पाटलिपुत्र, हालांकि प्रारंभ में इसका नाम पाटलिग्राम था, तो यहीं पे पाटलिपुत्र नामक नगर की उन्होंने स्थापना की थी। नेक्स्ट है अशोक का अशोक नाम किस शिलालेख में मिलता है। अशोक का अशोक नाम मास्की और गुर्जरा के शिलालेखों में मिलता है। मास्की जो कि कर्नाटक और गुर्जरा जो है, या मास्की जो है कर्नाटक में है और गुर्जरा जो है यह एमपी में है, यह शिलालेख, ठीक है, एमपी में पाया गया है। तो इस तरह से मास्की और गुर्जरा के शिलालेखों में सम्राट अशोक का नाम अशोक मिलता है और पुराणों में उसका नाम जो है वह अशोक वर्धन दिया गया है। कलिंग के चेदी वंश का संस्थापक था। कलिंग के चेदी वंश का संस्थापक महामेघवाहन था।
नेक्स्ट है, ब्रिटिश सरकार का यह दावा कि भारत की जनता द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटिश सरकार के साथ है, इन दावों को खोखला साबित करना किसका मुख्य उद्देश्य था? तो इसमें आंसर हो जाएगा व्यक्तिगत सत्याग्रह का। व्यक्तिगत सत्याग्रह का मतलब ही था कि हर व्यक्ति सत्याग्रह अर्थात ब्रिटिश सरकार के साथ नहीं है और नाखुश है और इसलिए हर व्यक्ति विरोध कर रहा है, मतलब अकेला एक व्यक्ति भी कोई भी ब्रिटिश सरकार के साथ नहीं है, यही इस सत्याग्रह का उद्देश्य था। तो इन दावों को खोखला साबित करना था। ठीक है, 17 अक्टूबर 1940 को इसकी शुरुआत की गई थी। 17 अक्टूबर 1940, ध्यान दीजिएगा डेट को, 17 अक्टूबर 1940, ठीक है, जिसमें ब्रिटिश सरकार के साथ भारतीय नहीं है यह बात साबित करना था। नेक्स्ट पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर एट है, सॉरी नाइन है। सर्वप्रथम पाकिस्तान शब्द का प्रयोग करने वाला रहमत अली किस विश्वविद्यालय का छात्र था? तो रहमत अली जो थे यह ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट थे और उन्होंने ही सबसे पहले पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किया था। नेक्स्ट है, द्वितीय सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो द्वितीय सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत 1932 में हुई थी और एक्चुअल डेट थी 3 जनवरी, ठीक है, 3 जनवरी 1932 को दूसरे सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की गई थी, ठीक है। और इस आंदोलन को हालांकि 7 अप्रैल 1934 तक समाप्त कर दिया गया था। 7 अप्रैल 1934 तक इसे समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। और ये दूसरा सविनय अवज्ञा आंदोलन कब किया गया था? तो यह किया गया था गांधी इरविन पैक्ट से मिली निराशा के बाद। नेक्स्ट है, बंदी जीवन नामक पुस्तक के लेखक हैं। गांधी बंदी जीवन पुस्तक के लेखक हैं सचिंद्रनाथ सान्याल। सचिंद्रनाथ सान्याल ने क्रांतिकारी आंदोलन पर बंदी जीवन नाम की एक पुस्तक लिखी थी। स्वतंत्रता आंदोलन के क्रम में शिवाजी उत्सव का आयोजन किसने किया था? तो शिवाजी उत्सव, इसका आयोजन सबसे पहले बाल गंगाधर तिलक ने शुरू किया था और उनका उद्देश्य, इस उत्सव के आयोजन का उद्देश्य यही था उनका कि राष्ट्रवादी विचारों का प्रचार और प्रसार किया जाए और लोगों में राष्ट्रवादी विचारों की भावना को भरा जाए, जिससे अठारह सौ तिरानवे में गणपति, अठारह सौ तिरानवे में उन्होंने गणपति उत्सव और अठारह सौ पंचानवे में अठारह सौ पंचानवे में शिवाजी उत्सव का आयोजन प्रारंभ किया था, तिरानवे और पंचानवे। आगे है, असहयोग आंदोलन के शुरुआत के समय भारत का वायसराय। असहयोग आंदोलन जब शुरू हुआ था उस समय भारत का वायसराय जो था लॉर्ड चेम्सफोर्ड था।
नेक्स्ट है, भारत के विभाजन पर किसने कहा था भारत का विभाजन मेरे शव पर होगा? तो यह महात्मा गांधी का कथन था और वो बंटवारे के बिल्कुल ही विरोध करते थे और इसलिए उन्होंने कहा था कि भारत का विभाजन मेरे शव पर होगा। गांधी जी को किसने वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा था? One man one man boundary force force Gandhi ji को लॉर्ड माउंटबेटन ने कहा था। तो माउंटबेटन सांप्रदायिकता के खिलाफ गांधी जी के अकेले लड़ाई के कारण ही उन्होंने ऐसा गांधी जी के बारे में वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा था। अर्थात उनके कहने का मतलब यह था कि वह एक अकेले व्यक्ति ही एक पूरा बाउंड्री फोर्स का मुकाबला की बराबरी कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है नेटिव ओपिनियन पत्र के संपादक। तो नेटिव ओपिनियन पत्र के संपादक बी एन मांडलिक है, बी एन मांडलिक। ठीक है, आंसर ये बी एन मांडलिक। नेक्स्ट है, कहाँ 20 जून 1920 को हिंदू मुस्लिम की संयुक्त बैठक हुई जिसमें असहयोग अपनाने का फैसला लिया गया? 20 जून 1920 को हिंदू मुस्लिम की संयुक्त बैठक हुई थी इलाहाबाद में, जिसमें कि असहयोग आंदोलन अपनाने का फैसला किया गया था। आगे है क्वेश्चन नंबर 18, इसमें से किसने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? इसमें से बी आर अंबेडकर ने तीनों ही गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था और तीनों गोलमेज सम्मेलनों का वर्ष क्रम है 1930, 1930, 31 और 1930, 31 और 32। ठीक है, आगे है, किस व्यक्ति ने 30 मई 1919 को अपना नाइटहुड का अलंकरण भारत सरकार को लौटा दिया था? नाइटहुड लौटाया था रविंद्रनाथ टैगोर को, नाइटहुड की उपाधि दी गई थी और उन्होंने जलियांवाला बाग घटना कांड के बाद 30 मई 1919 को टैगोर ने इस उपाधि को वापस कर दिया था, नाइट की उपाधि दी गई थी। अक्टूबर 1920 में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना के लिए ताशकंद में एकत्र हुए भारतीयों के समूह के मुखिया निम्नलिखित में कौन थे? तो ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना के लिए बहुत से भारतीयों का एक ग्रुप इकट्ठा हुआ था। डेट थी अक्टूबर 1920। ठीक है, तो इसमें इसके मुखिया जो थे ताशकंद में, तो ये यहाँ पर एम एन रॉय को यहाँ पर कम्युनिस्ट पार्टी की का अध्यक्ष बनाने के लिए आमंत्रित किया गया था और इसमें अध्यक्ष बनाए गए थे एम एन रॉय। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, किस अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु 14 वर्ष और 18 वर्ष कर दिया गया? मतलब लड़, लड़कियों की 14 वर्ष और लड़कों का 18 वर्ष, तो यह किया गया था शारदा एक्ट के तहत। शारदा एक्ट, हरविलास शारदा नाम के व्यक्ति थे जिनकी कोशिशों से वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में बाल विवाह निषेध कानून बना था और यह शारदा एक्ट भी इसे कहा जाता है। आगे है, कौन सा एक सही कालानुक्रम है? सही कालानुक्रम यहाँ पे शंकराचार्य, रामानुज और चैतन्य, इन तीनों का एक सही कालानुक्रम है। आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, आ, पहले इसको डील कर देती हूँ। शंकराचार्य का जन्म हुआ था सात सौ अट्ठासी में, रामानुज का दस सौ अट्ठारह में, ठीक है, और चैतन्य का जन्म हुआ था चौदह सौ छियासी में, मतलब बढ़ते क्रम में है यह आ, साल इनका, तो ये तीनों का कह रहा है बी में सही कालानुक्रम है। नेक्स्ट है, अकबर ने इबादत खाना की स्थापना करवाई थी। अकबर ने इबादत खाना की स्थापना पंद्रह सौ छिहत्तर पचहत्तर ईस्वी में कराई थी, पंद्रह सौ पचहत्तर में। और ये इबादत खाना की स्थापना कहाँ हुई थी? यह राजधानी थी उसकी फतेहपुर सीकरी, वहीं पर उन्होंने इसकी स्थापना की थी। यह इबादत खाना एक तरह से प्रार्थना भवन था जिसमें धार्मिक वाद विवाद और विभिन्न धर्मों के संबंध में जानकारियाँ एकत्र की जाती थी। विभिन्न धर्मों के धर्मगुरु वहाँ पर उपस्थित होते थे तो और आपस में वाद विवाद किया करते थे। और उन सभी का निष्कर्ष ही अकबर ने अपने नवीन जो उन, उनका विचार था, मत था या धर्म या संप्रदाय जो भी कह ले, तौहीद इलाही या दीन इलाही, उसमें उसको शामिल किया गया था इन्हीं वाद विवादों के निचोड़ को। किसके उपरांत अकबर ने सुल्तान आदिल की उपाधि धारण की थी? सुल्तान आदिल, तो सुल्तान आदिल की उपाधि धारण की थी, महजर जारी किया था अकबर ने, और इसे महजर जारी करने के बाद अकबर ने सुल्तान आदिल की उपाधि धारण की थी। और महजर की उपाधि उसने क्यों धारण की थी? तो धार्मिक वाद विवाद जो वह कराया कराया करता था फतेहपुर सीकरी के इबादत खाने में, तो वहाँ से जो धर्म गुरुओं के आपसी शास्त्रार्थ या शास्त्रार्थ या फिर वाद विवाद से जो भी निष्कर्ष या फिर जो भी उसने वहाँ पर सीखा या सीखने को उसे मिला, उसी ज्ञान के बाद उसने एक महजर या जिसे कि घोषणा पत्र भी कहा जाता है, यह पंद्रह सौ उनासी में, यह महजर कब जारी किया गया? पंद्रह सौ उनासी में उसने जारी किया था। और इस महजर के अनुसार अकबर धार्मिक मामलों का सर्वोच्च और अंतिम निर्णयकर्ता बन गया था। और इसी महजर जारी करने के बाद अकबर ने सुल्तान आदिल की भी उपाधि धारण की थी। ठीक है, महजर जारी करने का अर्थ यह था कि धार्मिक जो भी निर्णय या मामले होंगे उन सब में भी सर्वोच्च निर्णय राजा का ही होगा। दिल्ली का वह प्रथम सुल्तान जिसने हक ए शर्ब या सिंचाई कर लगाया। हक ए शर्ब या सिंचाई कर से संबंधित जो भी है सब फिरोज शाह तुगलक के समय में किए गए थे। इसने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण कराया और उल, उलेमा की अनुमति के बाद हक ए शर्ब नामक सिंचाई कर लगाया था।
तैमूर लंग ने किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया था? तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था तेरह सौ अंठानवे में, ठीक है, तो कहीं कहीं तेरह सौ संतानवे भी रहता है, तो तेरह सौ अंठानवे में तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था। और उस समय जो शासक थे भारत पर नसीरुद्दीन महमूद शाह, ठीक है, नसीरुद्दीन महमूद शाह। और तैमूर लंग के बाद ही भारत में फिर सैयद वंश की सत्ता स्थापित होती है, जो कि चौदह सौ चौदह से इक्यावन तक रहती है, चौदह सौ चौदह से इक्यावन तक, बहुत ही कम समय के लिए सैयद वंश की सत्ता रहती है। आगे है आगे है सामान्य विज्ञान से, और इस वीडियो का सत्ताईसवां क्वेश्चन और विज्ञान का पहला क्वेश्चन है, अम्ल का पीएच मान कितना होता है? अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है। सात से कम होगा तो एसिडिक होगा, सात से ज़्यादा होगा तो क्षारीय होगा, और सात ही होगा तो उदासीन होगा, यानी कि सात के आसपास होगा तो यह उदासीन होगा। तो इस तरह से अम्ल का पीएच मान जो होता है यह सात से कम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे चेक कर लेते हैं, अम्ल का इसका स्वाद खट्टा होता है, यह सही है। यह नीला लिटमस पत्र को लाल कर देता है, बिल्कुल अम्ल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। इसका जलीय घोल विद्युत का सुचालक होता है, सही है। यह क्षार के साथ मिलकर लवण और जल का निर्माण करते हैं, यह भी सही है। तो इस तरह से इसमें सभी सही है, इसलिए आंसर हो जाएगा ई, उपर्युक्त में से एक से अधिक। आगे है गैलेना किसका अयस्क है? गैलेना जो है यह शीशे का अयस्क होता है, आंसर हो जाएगा बी, शीशा, शीशे का अयस्क। और इसके अलावा गैलेना के अलावा सेरोसाइट और एग्लोसाइट भी शीशा के अयस्क हैं। आगे है निम्न में से किस में कार्बन की मात्रा सर्वाधिक होती है? कार्बन की सबसे अधिक मात्रा जो है किसमें होती है? आंसर हो जाएगा इसमें एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट में लगभग कोयले की लगभग 95 से लेकर के 98 परसेंट तक कार्बन यानी कि कोयले की मात्रा होती है। तो आंसर हो जाएगा एंथ्रासाइट। डायनामाइट जैसे विस्फोटक बनाने में निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? डायनामाइट बनाने के लिए मेनली नाइट्रिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है। नाइट्रिक अम्ल, टीएनटी, नाइट्रिक ग्लिसरीन, डायनामाइट जैसे विस्फोटक बनाने में, रंग और औषधि बनाने में भी किया जाता है। आगे है ट्रैकोमा रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करती है? ट्रैकोमा रोग जो है यह शरीर के आंख को प्रभावित करती है।
किस रक्त समूह को सर्वप्राप्तकर्ता कहा जाता है? सर्वप्राप्तकर्ता अर्थात यूनिवर्सल एक्सेप्टर किसे कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा ए बी। यूनिवर्सल एक्सेप्टर कहा जाता है ए बी को और यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है ओ को। ठीक है, नेक्स्ट है इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम अर्थात ईईजी। ईईजी निम्न में से किसकी जान किसकी निगरानी के लिए उपयुक्त उपयोग होता है? तो ईईजी जो है यह मस्तिष्क की जांच के लिए <clears throat> इस तकनीक का प्रयोग किया जाता है। यह मानसिक अवस्था की सामान्य और असामान्य स्थिति का पता लगाता है इसमें। और इस तकनीक में बहुत ही पतले छोटे छोटे तारों की छोटी छोटी डिस्क, जिनको इलेक्ट्रोड भी कहा जाता है, उसे खोपड़ी के हर एक भाग पर रखा जाता है। आगे है शरीर का तापक्रम निर्मित नियंत्रित करता है। शरीर का तापक्रम हाइपोथैलेमस नियंत्रित करता है। केमिकल के सिग्नल मिलते ही वह ऐसे हार्मोन रिलीज करता है जिससे पारा बढ़ने वाली गतिविधियां शुरू हो जाती है, त्वचा की ब्लड वेसल जकड़ने लगती है, जिस कारण शरीर के गर्मी का निकलना मुश्किल हो जाता है। ठीक है, छत्तीस कह रहा है सही कथन चुनिए। तो सही कथन कौन सा है यह चुनने को कह रहा है। पहला तो इसमें छत्तीस में सही कथन चुनिए, लाल प्रकाश का तरंग दैर्घ्य बैंगनी प्रकाश से कम है, तो यह तो गलत ही हो जाएगा। देखते हैं अगला ऑप्शन क्या है। लाल प्रकाश का तरंग दैर्घ्य बैंगनी प्रकाश से ज़्यादा है, यह सही है। बैंगनी प्रकाश का तरंग दैर्घ्य हर एक प्रकाश से ज़्यादा है, गलत। और बैंगनी प्रकाश का तरंग दैर्घ्य पीले प्रकाश से ज़्यादा, यह भी गलत, अर्थात आंसर बी हो जाएगा। सही कथन चुनने को कह रहा है तो केवल आंसर बी हो जाएगा, यानी कि लाल प्रकाश का तरंग दैर्घ्य बैंगनी प्रकाश से ज़्यादा है। 40 डिग्री सेंटीग्रेड का मान फ़ारेनहाइट स्केल में है। 40 डिग्री सेल्सियस का फ़ारेनहाइट स्केल में कितना हो जाएगा? आंसर हो जाएगा 104 डिग्री एफ। ठीक है, ए आंसर। नेक्स्ट है विद्युत शक्ति की इकाई है। विद्युत शक्ति की क्या इकाई है? आंसर हो जाएगा विद्युत शक्ति की इकाई जो है यह वाट होती है, शक्ति का मात्रक वाट। ठीक है, किसी विद्युत परिपथ में जिस दर से विद्युत ऊर्जा स्थानांतरित होती है उसे विद्युत शक्ति कहते हैं। इसका ऐसा ही मात्रक इकाई वाट होता है। नेक्स्ट, विद्युत मोटर में, विद्युत मोटर में क्या होता है? विद्युत मोटर में जो होता है उसमें विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदला जाता है और डायनामो में यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। आगे है मानव शरीर में होता है।
मानव शरीर में क्या होता है? तो लगभग 70 परसेंट पानी होता है मानव शरीर में। आगे चलेंगे, किस हार्मोन की सुई लगाकर गाय और भैंस के थनों में दूध उतारा जाता है? तो गाय और भैंस के थनों में दूध उतारने के लिए ऑक्सीटोसिन नाम का एक हार्मोन की सुई लगा दी जाती है, जिससे कि उन्हें अत्यधिक दुग्ध स्राव होने लगता है। हालांकि यह दूध मानव शरीर के लिए बहुत ही खतरनाक होता है, तो इसका अगर पता चले कि मतलब कि सुई दे करके दूध उतारा गया है तो वैसे दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट पे चलेंगे, लाल रक्त कण से संबंधित कौन सा तथ्य गलत है? लाल रक्त के से संबंधित कौन सा गलत चुनने को कह रहा है, तो देख लेते कौन गलत है। इसमें हीमोग्लोबिन पाया जाता है, यह तो सही है। इसका निर्माण अस्थि मज्जा में होता है, यह भी सही है। अस्थि मज्जा यानी कि बोन मैरो, इसे इरेथ्रोसाइट भी कहते हैं, यह भी सही है। इसका मुख्य कार्य ऑक्सीजन परिवहन है, यह भी सही है। अर्थात इसमें से सभी सही है, तो आंसर हो जाएगा ई, उपयुक्त में से एक से अधिक। नेक्स्ट है, लाल रक्त कण यानी आरबीसी का जीवन काल कितने दिनों का होता है? लाल रक्त का जीवन काल होता है 120 दिनों का। श्वेत रक्त कण के बारे में इनमें से कौन सा तथ्य गलत है? तो श्वेत रक्त कण के बारे में गलत कथन चुनने को कह रहा है, पहला ही गलत है, इसमें केंद्रक नहीं पाया जाता है कह रहा है, जबकि केंद्रक पाया जाता है, ठीक है। और बाकी है शरीर को रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करता है, यह सही है, इसे ल्यूकोसाइट कहते हैं। स्नोफिल इसका एक प्रकार है, सभी सही है, लेकिन ए गलत है। नेक्स्ट है, गुरुजल क्या है? गुरुजल जो है यह क्या है? तो यह गुरुजल जो है ऑक्सीजन और हैवी हाइड्रोजन होता है। तो देख लेते हैं कौन सा है गुरुजल में। गुरुजल जो है ऑक्सीजन और हैवी हाइड्रोजन होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर बी में देख रहे हैं कि ऑक्सीजन और हैवी हाइड्रोजन, ठीक है। नेक्स्ट है, किसने भारी पानी की खोज की? भारी पानी की खोज करने वाले हैं, भारी पानी की आ, किसने खोज की? इसमें आ, अमेरिका के एक Harold Clayton Urey, Harold Clayton Urey अर्थात एच सी उरे थे, इन्होंने ही भारी पानी की खोज की थी और इन्हें 1934 में, वर्ष 1934 में इनको रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार भी मिला था। तो एच सी उरे आंसर हो जाएगा जिस जिन्होंने भारी पानी की खोज की। सबसे भारी वस्तु, सबसे भारी वस्तु है, तो सबसे भारी वस्तु जो है यह कौन है? आंसर हो जाएगा ऑस्मियम। जितनी भी ज्ञात धातुएं हैं उन सभी में जो ऑस्मियम है यह सबसे भारी धातु है। ऑस्मियम जो है प्लेटिनम समूह की छह धातुओं में से एक होती है और इन सबसे अधिक दुष्प्राप्य है, अर्थात बहुत ही मुश्किल से यह प्राप्त होता है। इसको सबसे पहले टेनांट ने 1804 में ऑस्मिरिडियम से प्राप्त किया था। किसने? टेनांट ने।
नेक्स्ट है सबसे हल्का धातु। सबसे हल्का धातु कौन है अब? तो सबसे हल्का धातु लिथियम होता है, जो कि एक रासायनिक तत्व भी होता है। ठीक है, लिथियम लिथियम सबसे हल्का धातु होता है। कम घनत्व होने के कारण यह बहुत ही हल्का होता है, प्रकृति में जितने भी प्राप्त होते हैं धातुएं उन सभी में। नेक्स्ट पे चलते हैं, भूगोल है अब अगला क्वेश्चन। ठीक है, हाँ भूगोल है। निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रेणी का विस्तार केवल एक राज्य तक सीमित है? केवल एक ही राज्य तक सीमित पर्वत श्रेणी है अजंता। ठीक है, अजंता की श्रेणियां जो है उत्तर मध्य महाराष्ट्र में स्थित है, पश्चिमी भारत में। ठीक है, और गुप्तकालीन भित्ति चित्रकारी के लिए ये विश्व प्रसिद्ध हैं। कौन सबसे प्राचीन पर्वत है? सबसे प्राचीन पर्वत की बात करें तो इसमें अरावली के जो पर्वत श्रेणियां हैं सबसे प्राचीन है और यह संसार की सबसे प्राचीन है और राजस्थान को उत्तर से दक्षिण दो भागों में यह जोड़ती है। नेक्स्ट है सह, सह, सॉरी सह्याद्री पर्वत स्थित है। सह्याद्री पर्वत जो है यह कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र में। सह्याद्री पर्वत का भाग महाराष्ट्र में भी है, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पर महाराष्ट्र हो जाएगा। कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है वह है, तो कुल्लू घाटी जो है यह धौलाधार और पीर पंजाल के बीच स्थित है। कुल्लू घाटी धौलाधार और पीर पंजाल घाटियों के बीच स्थित है। नेक्स्ट पे चलते हैं, पूर्वी और पश्चिमी घाट कहाँ मिलते हैं? पूर्वी और पश्चिमी घाट को मिलाने वाली जो पहाड़ी है वह है नीलगिरी की पहाड़ी। भारत का पूर्वी समुद्र तट किस नाम से जाना जाता है? तो भारत का पूर्वी समुद्र तट जो है यह कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीपों की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशिष्टता क्या है? तो इसमें भारतीय द्वीप की सबसे महत्वपूर्ण विशिष्टता क्या है देख लेते हैं। इसमें ये सभी प्रवाल उद्गम के हैं। आंसर हो जाएगा ये सभी प्रवाल उद्गम के हैं। आगे है भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा कहलाती है। भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा मैकमोहन रेखा कहलाती है। नेक्स्ट है 2011 के जनगणना के अनुसार न्यूनतम जनघनत्व वाला राज्य। तो न्यूनतम जनघनत्व वाला राज्य जो है यह अरुणाचल प्रदेश है, जो कि अरुणाचल प्रदेश का जनघनत्व मात्र सत्रह है, अर्थात सत्रह व्यक्ति हैं प्रति एक हज़ार वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में। घनत्व मापा जाता है प्रति एक हज़ार वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में कितने लोग वहाँ पर रहते हैं या निवास करते हैं। नेक्स्ट है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार देश में कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत है। तो ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है?
अड़सठ दशमलव आठ प्रतिशत। भारत की अड़सठ दशमलव आठ प्रतिशत ग्रामीण है, अर्थात गांवों में निवास करती है। भारत में वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार किस धर्म के लोगों में सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात है? सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात जो है यह है ईसाई में। ईसाई में सबसे ज़्यादा शिशु लिंगानुपात है और जिसमें हिंदुओं का लिंगानुपात जो है 2011 के अनुसार 913 आंका गया है, मुस्लिमों का 943 आंका गया है और ईसाई का है 958, 958 और सिख का जो है यह 828 आंका गया है। ठीक है, तो इस तरह से आ, आंसर है। आगे चलते हैं, सर्वाधिक यहाँ पे पूछा जा रहा है तो सर्वाधिक यही हो जाएगा ईसाई का। नेक्स्ट है, अमरकंटक से कौन सी नदी निकलती है? अमरकंटक से निकलने वाली नदी जो है यहाँ ऑप्शन के अकॉर्डिंग नर्मदा नदी निकलती है। आगे है, भारतीय अर्थव्यवस्था से राष्ट्रीय आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार देश का प्रति व्यक्ति निवल राष्ट्रीय आय चालू कीमतों पर 2020-21 था। 2020-21 में कितना था? आंसर हो जाएगा एक लाख छब्बीस हजार नौ सौ अड़सठ रुपया। देश का प्रति व्यक्ति निवल राष्ट्रीय आय जो था 2020-21 के चालू कीमतों पर एक लाख छब्बीस हजार नौ सौ अड़सठ रुपये। नेक्स्ट है, वर्ष 2020-21 के अंतिम अनुमानों के मुताबिक प्रचलित कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय रहना अनुमानित है। कितना है अनुमानित? तो आंसर हो जाएगा इसमें एक लाख अट्ठाईस हजार आठ सौ उनसठ, एक लाख अट्ठाईस हजार आठ सौ उनसठ। अप्रैल 2020 की तुलना में अप्रैल 2021 में आयातों में कितनी गिरावट दर्ज की जाएगी? तो इसमें आंसर हो जाएगा plus one sixty seven point zero five percent, मतलब प्लस में है गिरावट या वृद्धि। ठीक है, आगे चलते हैं। सिक्सटी फोर, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है, भारत वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत वनावरण है? तो इसमें देश में कुल मिलाकर के इक्कीस दशमलव छः सात प्रतिशत क्षेत्र में वनावरण है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट आईएसएफआर 2019 के अनुसार देश में वन और वृक्षावरण देश के भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत है? आंसर हो जाएगा इसमें ए चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत। दो हज़ार उन्नीस में भारत वन स्थिति रिपोर्ट आई है जिसके अनुसार बताया गया है कि देश में वन और वृक्षावरण देश के भौगोलिक क्षेत्र का चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत है। ये प्रत्येक दो साल पर निकाली जाती है यह रिपोर्ट, तो उन्नीस में आ गया, अब इक्कीस की रिपोर्ट बाईस तक आ जाएगी। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल हमें इसी रिपोर्ट के आधार पर पढ़ना है और इसी से क्वेश्चंस आएंगे। ब्याज भुगतान विषय है, ब्याज भुगतान आ, किस चीज़ का विषय है, किससे संबंधित है? तो यह पूंजीगत व्यय से संबंधित विषय है। नेक्स्ट।
विदेशी मुद्रा जिसमें त्वरित प्रवास की प्रवृत्ति होती है कहलाती है। वह विदेशी मुद्रा जो कि तुरंत ही प्रवास कर जाती है वह गर्म मुद्रा यानी कि हॉट करेंसी कहलाती है। ऐसी मुद्राओं में अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इनके पलायन की क्षमता अतिशीघ्र ये पलायन कर जाते हैं, अर्थात इनमें पलायन की क्षमता अति तीव्र होती है, इसलिए इनको हॉट करेंसी यानी कि गर्म मुद्रा कहा जाता है। आगे है ग्रीन बॉन्ड मार्केट में भारत का विश्व में स्थान है। ग्रीन बॉन्ड मार्केट में भारत का दूसरा स्थान है। भारत में थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष अब है, तो अब से भारत का थोक मूल्य सूचकांक 2011-12 के अनुसार निर्धारित किए जाते हैं। अब है आगे क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रीय आय समंकों का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? पहले राष्ट्रीय आय का आकलन जो है यह सीएसओ के द्वारा कराया जाता था, लेकिन अब एनएसओ के द्वारा किया जाएगा, अर्थात राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा। ठीक है, इसमें दो विभागों को मिलाकर के एक कर दिया गया है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा वे कौन से दो विभाग हैं जिनको मिलाकर के एक करके एनएसओ बनाया गया है। नेक्स्ट है, देश के बजट 2021-22 में निम्न निम्न में से किस टीके को सारे देश में लगवाए जाने की बात की गई है, लगाए जाने की घोषणा की गई है? आंसर हो जाएगा न्यूमोकोकल वैक्सीन। तो न्यूमोकोकल वैक्सीन जो है एक विशिष्ट प्रकार के फेफड़ों के संक्रमण जिसे निमोनिया कहते हैं, निमोनिया को रोकने की एक विधि है। ठीक है, निमोनिया में क्या होता है कि यह फेफड़ों को बहुत ही बुरी तरह से संक्रमित कर देता है, जिससे बच्चों की जान जाने की भी संभावना होती है। और यह न्यूमोकोकस जो है एक प्रकार का जीवाणु होता है न्यूमोकोकस, तो इसी के कारण न्यूमोकोकल नामक ये संक्रमण होता है, जिससे और इस निमोनिया नाम की बीमारी से बच्चों की मृत्यु हो जाती है। वित्त मंत्री ने कहा है कि इस वैक्सीन से हर साल लगभग पचास हज़ार बच्चों की जानें बच सकती हैं। थालिनोमिक्स की अवधारणा निम्न में से किस में सर्वप्रथम प्रयुक्त की गई? थालिनोमिक्स की अवधारणा जो है यह प्रयुक्त की गई है आर्थिक समीक्षा 2019-20 में। आर्थिक समीक्षा 2019-20 की जो आई है उसमें थालिनोमिक्स अर्थात भोजन का अर्थशास्त्र समझने की कोशिश की गई है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 73। किसी भिन्न के अंश में 250% वृद्धि करने पर तथा हर में 400% वृद्धि करने पर प्राप्त भिन्न सात बट्टा उन्नीस है। प्रारंभिक भिन्न क्या है? आंसर हो जाएगा दस बट्टे उन्नीस। तीस मीटर प्रति सेकंड की चाल से जा रही एक रेलगाड़ी 600 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 30 सेकंड में पार कर जाती है। इस रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है? आंसर हो जाएगा इसका एक तीन सौ मीटर। ठीक है, नेक्स्ट है, यदि किसी बेलन की त्रिज्या एवं ऊंचाई में से प्रत्येक को 10% बढ़ा दिया गया हो तब उसके आयतन में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? तो 33.1% की। ठीक है, अब इसी तरह से ये सिक्स सेवेंटी सिक्स का हो जाएगा डी और सेवेंटी एट का कुछ बढ़इयों ने एक काम को नौ दिन में कर देने का वचन दिया, परंतु उनमें से पांच अनुपस्थित थे और शेष आदमियों ने काम बारह दिन में पूरा कर दिया। बढ़इयों की मूल संख्या जो है यह बीस थी।
और ये क्वेश्चन x बराबर दो बटे तीन हो तो nine x square minus three x minus eleven बराबर है माइनस फाइव के। और इसी तरह से f x is equal to x to the power seven plus b x to the power three plus c x minus five, जहाँ ए बी सी नियत कांस्टेंट हैं। यदि f minus seven is equal to seven तो एफ सेवन बराबर, तो एफ सेवन बराबर हो जाएगा माइनस सेवनटीन। ए और बी मिलकर किसी कार्य को आठ दिन में पूरा कर लेते हैं। बी अकेला इस कार्य को बारह दिन में पूरा कर सकता है। बी इस कार्य को चार दिन करने के पश्चात छोड़ देता है। इस कार्य को पूरा करने में ए कितने दिन का समय लेगा? तो ए समय लेगा सोलह दिन, ठीक है, सोलह दिन का समय लेगा। ए और बी ने क्रमशः बारह हज़ार रुपये तथा सोलह हज़ार रुपये लगाकर व्यापार प्रारंभ किया तथा आठ माह बाद सी भी पंद्रह हज़ार रुपये लगाकर उसमें सम्मिलित हो गया। दो वर्ष बाद पैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये के लाभ में से सी का कितना भाग हो जाएगा? आंसर इसमें भी बारह हज़ार हो जाएगा, यानी कि C. Three to the power x plus eight is equal to twenty seven to the power two x plus one हो तब एक्स का मान है, तब एक्स का मान कितना होगा? बी हो जाएगा, एक मान है। अब आते हैं बिहार स्पेशल से क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 83, वर्ष 2019-20 में बिहार का कुल व्यय कितना था? तो बिहार का कुल व्यय जो था यह था एक लाख तैंतालीस हज़ार छः सौ तेरह करोड़। बिहार में राजस्व घाटा राजस्व अधिशेष में परिणत हो गई है। वर्ष 2019-20 में राजस्व अधिशेष रहा, तो वर्ष 2019-20 में राजस्व अधिशेष जो है यह छः सौ निन्यानवे करोड़ रुपए रहा था। बिहार में वर्ष 2019-20 में विकास मूलक व्यय का हिस्सा समग्र व्यय में कितना था? तो समग्र व्यय में पैंसठ दशमलव चार प्रतिशत हिस्सा था, ठीक है। बिहार बजट 2021-22 में सबसे अधिक खर्च किस क्षेत्र में होंगे? तो बिहार बजट में सबसे ज़्यादा खर्च शिक्षा पर करने की बात की गई है। देश की पहली एकीकृत सौर ऊर्जा और जल विद्युत परियोजना डगमारा परियोजना, तो डगमारा परियोजना कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा बिहार। डगमारा परियोजना बिहार में स्थित है और बिहार के सुपौल जिले में स्थित है। मेरा जीवन संघर्ष, मेरा जीवन संघर्ष बिहार से संबंधित किस स्वतंत्रता सेनानी की आत्मकथा है जिसमें अमेरिका के एक विश्वविद्यालय में पढ़ाया जाना है? तो ये इसे पढ़ाया जाना है ऑप्शन के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे नहीं है। नेक्स्ट पे देखते हैं, आ, स्वामी सहजानंद सरस्वती, ठीक है, Swami Sahajanand Saraswati my life struggle नाम से इनकी आ, कहानी को पढ़ाया जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार पंचायती राज चुनाव की अधिसूचना कब जारी की गई? बिहार पंचायती राज की अधि पंचायती राज चुनाव की अधिसूचना जो है यह 24 अगस्त 2021 को जारी की गई है, ठीक है। आगे है, बिहार के निवासी किस अभिनेता को ऑस्ट्रेलिया में डाइवर्सिटी यानी कि विविधता अवार्ड से सम्मानित किया गया है?
बिहार के ये रहने वाले हैं, इनको ऑस्ट्रेलिया में डाइवर्सिटी अवार्ड दिया गया है। तो यह है पंकज त्रिपाठी। पंकज त्रिपाठी को ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में भारतीय फिल्म महोत्सव समारोह में डाइवर्सिटी सम्मान से सम्मानित किया गया है। अर्थात ये हर तरह का रोल कर लेते हैं, इनके कैरेक्टर में विविधता है। ठीक है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किस जिले में स्थित गुवारी डीह टीला की ऐतिहासिक स्थल के रूप में विकसित करने की घोषणा की है? तो गुवारी डीह टीला जो है यह भागलपुर में स्थित है और इसको ऐतिहासिक स्थल के रूप में विकसित करने की घोषणा मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार के द्वारा की गई है। आगे है, बिहार के किस जिला में राज्य का पहला टेस्ट ट्यूब माध्यम से गाय के बच्चे का जन्म हुआ है? टेस्ट ट्यूब माध्यम से गाय के बच्चे का जन्म बेगूसराय में कराया गया है। ठीक है, और हालांकि आगे बढ़ते हैं। वर्ष 2019 में बिहार में वृक्षादन और वनाच्छादन राज्य की कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का है। तो वृक्षादन और वनाच्छादन कितना है? तो यह राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का 9.9% है। आगे है, भारत राज्य वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार वर्ष 2017 की तुलना में वर्ष 2019 में कुल वन की वृद्धि हुई है। कितनी वृद्धि हुई है? आंसर हो जाएगा 0.77% की वृद्धि हुई है। आगे है, सन 2011 के जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से बिहार का भारत के राज्यों में कौन सा स्थान है? तो बिहार का जो स्थान है भारत के राज्यों में वह है प्रथम स्थान। किस अनुसार? जनसंख्या घनत्व के अनुसार। बिहार के किस जिला में कुशेश्वर पक्षी विहार स्थित है? कुशेश्वर पक्षी विहार जो है यह दरभंगा में स्थित है, दरभंगा में, और यह साइबेरियाई पक्षियों के लिए प्रसिद्ध है। साइबेरिया से आते हैं पक्षी यहाँ पे। गार्गी संहिता के अनुसार पाटलिपुत्र पर यवनों का आक्रमण हुआ। यह आक्रमण किसके शासन काल में हुआ? आंसर है पुष्यमित्र शुंग के काल में। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहानाबाद में स्थित नागार्जुनी की पहाड़ियों में गोपी गुफा का निर्माण किसने कराया था? गोपी गुफा का निर्माण सम्राट दशरथ ने करवाया था, जो कि अशोक के पुत्र थे। इन्होंने नागार्जुनी पहाड़ियों में आजीविकों के लिए तीन गुफाओं का निर्माण किया था, जिनमें से एक गोपी गुफा भी है। आगे है, वह प्रथम मुगल सम्राट जिसका राज्याभिषेक बिहार में हुआ था। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मुगल सम्राट फर्रुख सियर थे, तो इनका राज्याभिषेक जो है बिहार के पटना में हुआ था। पटना में नमक सत्याग्रह कब शुरू हुआ? पटना में नमक सत्याग्रह 16 अप्रैल 1930 को प्रारंभ हुआ था।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 101, बिहार प्रांतीय बोर्ड की स्थापना हुई थी। बिहार प्रांतीय बोर्ड की स्थापना जो है वह 6 नवंबर 1932 को हुई थी। यह बिहार प्रांतीय बोर्ड जो है यह अस्पृश्यता निवारण से संबंधित था। आगे है पटना स्वदेशी लीग की स्थापना हुई थी। पटना स्वदेशी लीग की स्थापना 1930 में हुई थी और 1930 के मई महीने में पटना स्वदेशी लीग की स्थापना हुई थी। आगे है महेश नारायण प्रथम संपादक थे। महेश नारायण किस चीज़ के प्रथम संपादक थे? तो आंसर इसका हो जाएगा बिहार टाइम्स के। बिहार टाइम्स के महेश नारायण प्रथम संपादक थे। बिहार हेराल्ड के, बिहार हेराल्ड के प्रथम संपादक, हेराल्ड के संपादक कौन थे? तो इसके संपादक थे गुरु प्रसाद सेन। गुरु प्रसाद सेन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1912 के बांकीपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। बांकीपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी R N Madholkar. R N Madholkar 1912 वाला जो है यह आर एन मधोलकर ने किया था। ठीक है, आगे चलते हैं। बिहार स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस की स्थापना हुई। बिहार स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस की स्थापना 1906 ईस्वी में हुई थी। इसका बिहार में राष्ट्रवादी चेतना के विकास में इसका बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण द्वारा गठित आज़ाद दस्ते का रेडियो और प्रचार विभाग का अध्यक्ष किसे बनाया गया? रेडियो और आज़ाद दस्ते का रेडियो और प्रचार विभाग का अध्यक्ष बनाया गया था राम मनोहर लोहिया को। राम मनोहर लोहिया। नेक्स्ट है 108, 108 नंबर क्वेश्चन है भारतीय अर्थव्यवस्था से भारत के राष्ट्रपति को, भारतीय राज्य व्यवस्था से तो भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार नहीं प्राप्त है कि वह, मतलब कि कौन सा अधिकार भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है, तो वह यह अधिकार भारत के राष्ट्रपति को नहीं है कि वह उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए, क्योंकि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हमेशा इम्पीचमेंट के द्वारा ही हटाया जा सकता है, अर्थात महाभियोग के द्वारा ही। यह राष्ट्रपति इनको नहीं हटा सकते हैं। हालांकि राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति प्राप्त है, आपातकाल की घोषणा करने का भी अधिकार है, हालांकि इसके लिए कुछ प्रावधान भी है, अपने स्वेच्छा से वो आपातकाल की घोषणा नहीं कर सकते हैं। अध्यादेश जारी करने का भी अधिकार है। आगे है संविधान में मंत्रिमंडल अर्थात कैबिनेट शब्द का एक ही बार प्रयोग किया हुआ है और वह है, तो वह किस अनुच्छेद में है? आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ बावन। भारतीय संविधान के अनुसार राज्यों की विधायिका में सम्मिलित है। राज्य की विधायिका में कौन-कौन सम्मिलित है? आंसर हो जाएगा यहाँ पे राज्य की विधायिका में ऑप्शन नंबर विधायिका में हो जाएगा चार कह रहा है, यानी कि राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद जहाँ इसका अस्तित्व है, अर्थात राज्य की विधायिका में राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद जहाँ इसका अस्तित्व है। जिस तरह से इसमें बनता है संसद, जैसे कि लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर के, उसी तरह से यहाँ राज्य की विधायिका जो है यह बनती है राज्यपाल, विधानसभा और विधानसभा विधान परिषद से मिलकर के। राज्यसभा को स्थायी सदन कहते हैं क्योंकि, क्यों कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा इसे विघटित नहीं किया जा सकता है और कुछ सदस्य प्रति दो वर्ष में अवकाश ग्रहण करते हैं। आम चुनावों में मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है। किस संशोधन के द्वारा? तो यह है इकसठवें संशोधन के द्वारा। ठीक है, इकसठवां संशोधन अनुच्छेद 326, अनुच्छेद ये संशोधन तो इकसठवां है लेकिन यह अनुच्छेद जो है यह 326 है। अनुच्छेद 326 में संशोधन किया गया है और इसके द्वारा मतदान की आयु सीमा को 21 वर्ष से घटा करके 18 वर्ष कर दिया गया है। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया। अंगीकृत कब किया गया? आंसर हो जाएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। 26 नवंबर को उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं, इस तरह का उल्लेख किया गया है प्रस्तावना में। नेक्स्ट है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकारों से भिन्न है? मौलिक अधिकारों से नीति निर्देशक तत्व इसलिए भिन्न है कि नीति निर्देशक तत्व जो है न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, जबकि अधिकार जो है यह प्रवर्तनीय है। आगे है क्वेश्चन नंबर 115। 115 में कहा जा रहा है कि भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती। किसके द्वारा नहीं प्राप्त की जा सकती है? आंसर हो जाएगा भारतीय बैंक को, भारतीय धन, भारतीय बैंक को धन जमा करके, अर्थात धन के आधार पर भारत की नागरिकता प्राप्त नहीं की जा सकती। जन्म के द्वारा प्राप्त की जा सकती है, देशीयकरण के द्वारा भी प्राप्त की जा सकती है, किसी भूभाग में सम्मिलन के सम्मिलित करने के कारण भी हो सकता है, लेकिन भारतीय बैंकों में धन जमा करके कोई भी भारत की नागरिकता प्राप्त नहीं कर सकता है। मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया। मौलिक कर्तव्य को निर्धारित करने के लिए बयालीसवां संविधान संशोधन इससे संबंधित है, तो आंसर हो जाएगा बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने व्यक्ति मनोनीत किए जाते हैं? तो अनु संविधान का अनुच्छेद 80 है, जिसके अनुसार राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 250 है और उसके उसमें 12 सदस्य जो है राष्ट्रपति द्वारा निर्देशित किए जाते हैं। और यह विभिन्न क्षेत्रों से, जैसे कि कला, साहित्य और विभिन्न तरह के विशेष गतिविधियों में लगे हुए लोगों के, जो उस क्षेत्र में जिन्होंने महान कार्य किया है, विशेष कार्य किया है, उससे संबंधित लोगों, 12 लोगों को मनोनीत किया जाता है। नेक्स्ट है, वर्तमान में राष्ट्रपति की सैलरी कितनी है? वर्तमान में राष्ट्रपति की सैलरी जो है यह 5 लाख दी जाती है। 5 लाख की सैलरी राष्ट्रपति की है, जिसमें से आ, सैलरी के अलावे उन्हें आ, अन्य भत्ते भी दिए जाते हैं। आगे है, हालांकि कोविड के कारण राष्ट्रपति की सैलरी में भी तीस प्रतिशत की कटौती की गई है। और हालांकि राष्ट्रपति की सैलरी पर इनकम टैक्स और प्रेसिडेंट से पेंशन एक्ट वगैरह भी लागू इस मतलब इसमें से छूट देता है टैक्स से। हालांकि ऐसा भी लगता है कि इस राष्ट्रपति भी टैक्स देते हैं, हालांकि वस्तु स्थिति जो भी हो। वर्तमान में राष्ट्रपति की सैलरी कितनी है? पाँच लाख। तो आगे चलेंगे, क्योडो किस देश की समाचार एजेंसी है? क्योडो जो है यह जापान की समाचार एजेंसी है। विश्व अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस का आठ सितंबर को मनाया जाता है। ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस, अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस कब मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा तेरह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया जाता है। और राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा की स्थापना कब हुई? तो राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। आगे है, सालार जंग संग्रहालय कहाँ स्थित है? सालार जंग संग्रहालय जो है यह हैदराबाद में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी, 1951 में। आगे है समसामयिकी से रिलेटेड क्वेश्चंस। समसामयिकी, ठीक है। पाँच अगस्त 2021 को किस भारतीय पहलवान ने टोक्यो ओलंपिक में सत्तावन के जी फ्री स्टाइल वर्ग में रजत पदक जीता? तो सत्तावन के जी में, सत्तावन के जी में जीता है रवि कुमार दहिया ने। ठीक है, रवि कुमार दहिया ने टोक्यो ओलंपिक में सत्तावन के जी फ्री स्टाइल वर्ग में रजत पदक जीता है। और इन्होंने किसको हरा करके जीता है? रूस, सॉरी, इन्होंने जीता है, इन, इनको हराने वाले हैं रूस के ओलंपिक समिति के पहलवान हैं जो जोकर युगुएप, इन्होंने सात चार से इनको मात दी है। ठीक है, और ये ओलंपिक में कुश्ती में रजत पदक जीतने वाले दूसरे भारतीय बन गए हैं। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 125 है, ओलंपिक में हिस्सा लेने और ओलंपिक में हिस्सा लेने वाले सॉरी किस देश की पर्वतारोही पर्वतारोही शहरोज काशिफ दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी केटू के शिखर पर पहुंचने वाले विश्व के सबसे कम उम्र के व्यक्ति बन गए हैं? तो काश काशिफ, शहरोज काशिफ, शहरोज काशिफ है पाकिस्तान के, जो कि दुनिया के सबसे कम उम्र के पर्वतारोही अर्थात सत्रह वर्ष के हैं ये, और ये पाकिस्तान के हैं और केटू के शिखर पर पहुंचने वाले सबसे कम उम्र के पर्वतारोही बन गए हैं। भारतीय हॉकी टीम ने इकतालीस वर्ष बाद जर्मनी को हराकर टोक्यो ओलंपिक में इनमें से कौन सा पदक जीता? तो इनमें से पदक जीता है भारतीय ओलंपिक ने।
कांस्य पदक, ठीक है। ध्यान रखिएगा भारतीय टीम को वन, टू और फोर का है रेशियो ओलंपिक में एक स्वर्ण, ठीक है, एक स्वर्ण है गोल्ड, ठीक है, दो सिल्वर है और चार जो है ब्रॉन्ज है, ठीक है, चार ब्रॉन्ज है। नेक्स्ट है, किस देश ने विश्व प्रसिद्ध एंटी शिप मिसाइल हारपून का joint common test set JCTS Bharat को देने का फैसला किया है? तो यह देश है अमेरिका। अमेरिका ने वर्ल्ड फेमस है एंटी शिप मिसाइल जिसका नाम है ज्वाइंट कॉमन टेस्ट सेट, ये हारपून का ही संस्करण है, ये इसे भारत को देने का फैसला किया है। किस भारतीय महिला शटलर ने टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीत लिया? टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीतने वाली पीवी सिंधु है, ठीक है, पीवी सिंधु बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। इन्होंने चीनी शटलर बिंग सियाओ पर जीत दर्ज की है और व्यक्तिगत इवेंट में दो पदक जीतने वाली ये पहली महिला भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई हैं। इनमें से किस देश को अगस्त 2021 के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता सौंपी गई है? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता भारत को सौंपी गई है वर्ष अगस्त 2021 के लिए। हाल ही में आ, हाल ही में किस देश ने सात से तेरह वर्ष के लिए कोविड नाइन्टीन के टीके लॉन्च किए? कोविड नाइन्टीन के टीके लॉन्च किए हैं संयुक्त अरब अमीरात ने, अर्थात यूएई ने, ठीक है, यूएई ने। और यह तीन से सत्रह वर्ष आयु वर्ग के बच्चों को चीन के सिनोफार्म कोविड नाइन्टीन वैक्सीन यह लगाएगा। नेक्स्ट है, किस अमेरिकी देश में स्थित ज्वालामुखी निरागोंगो में विस्फोट के कारण शहर को खाली करना पड़ा? पूरे शहर को खाली करना पड़ा है कांगो गणराज्य में, ठीक है। और कांगो का गोम नाम का एक शहर है, गोम, गोम नाम का एक शहर है जिसके नज़दीक में ज्वालामुखी माउंट निरागांगो में विस्फोट हुआ, जिसके कारण पूरे शहर को खाली करवाना पड़ा। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2021 में किस शहर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ? तो इसमें प्रथम स्थान जो है ऑकलैंड को प्राप्त हुआ है। और यह ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स जो है यह इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा प्रकाशित की जाती है। और इस साल के यानी कि वर्ष 2021 के इस रिपोर्ट में न्यूजीलैंड को न्यूजीलैंड का ये शहर है ऑकलैंड, इसको फर्स्ट रैंक मिला है, प्रथम स्थान मिला है। दमिश्क दुनिया का सबसे कम या खराब रहने योग्य शहर है, तो सबसे ऊपर में हो गया ऑकलैंड और सबसे नीचे हो गया दमिश्क, ठीक है।
निम्नलिखित में से किस संस्था ने दुनिया की सबसे लंबी अंडर सी केबल परियोजना के निर्माण की योजना बनाई है? अंडर सी केबल परियोजना, अंडर सी केबल परियोजना गूगल ने तैयार की है। गूगल अमेरिका, ब्राज़ील, अर्जेंटीना और उरुग्वे को जोड़ने वाली दुनिया की सबसे लंबी समुद्री केबल बनाने की योजना तैयार कर रहा है। नेक्स्ट है 134, तो 134 का क्वेश्चन है, ओलंपिक में हिस्सा लेने वाली पहली ट्रांसजेंडर एथलीट कौन बनी है? ओलंपिक में न्यूजीलैंड की एक एथलीट हैं, वेट लिफ्टर हैं ये, लॉरेल हबर्ड। लॉरेल हबर्ड ने ओलंपिक में पहली ट्रांसजेंडर ये बन गई है जो कि इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में भाग लिया है। आगे है सड़सठवां सड़सठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस राज्य को फिल्मों के लिए ज़्यादा अनुकूल राज्य का अवार्ड दिया गया? तो फिल्मों के लिए ज़्यादा अनुकूल राज्य सिक्किम को अवार्ड दिया गया है और सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में। आगे है, हाल ही में प्रारंभ की गई एसएजी परियोजना अर्थात सागे परियोजना का संबंध किस मंत्रालय से है? सागे परियोजना का संबंध है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय से, और इस मंत्रालय के जो मंत्री हैं थावर चंद्र गहलोत, इन्होंने चार जून 2021 को senior care ageing growth engine अर्थात एसएजीई प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। स्टार्टअप प्रदान करने वाली बुजुर्ग देखभाल उत्पादों और सेवाओं के वन स्टॉप एक्सेस का चयन करने, समर्थन और निर्माण के लिए ऐसे प्रयास किए गए हैं। किस भारतीय मूल की महिला ने वर्ष 2021 का यूरोपीय आविष्कारक पुरस्कार जीता है? यूरोपीय आविष्कारक पुरस्कार यह जीता है सुमित्रा मित्रा ने। सुमित्रा मित्रा ने यूरोप के सबसे प्रतिष्ठित अवार्ड है यह, और इस यह अवार्ड है यूरोपीय इन्वेंटर अवार्ड जो कि भारतीय मूल की महिला सुमित्रा मित्रा ने जीती है। हाल ही में किस बैंक ने कवच व्यक्तिगत ऋण की योजना की शुरुआत की है? कवच एक प्रकार का व्यक्तिगत ऋण की योजना है और इसकी शुरुआत एसबीआई बैंक ने किया है, State Bank of India. Next है, हाल ही में किस संस्था के द्वारा देश के पहले नैनो यूरिया लिक्विड को लॉन्च किया गया? तो नैनो यूरिया लिक्विड को लॉन्च किया गया है इफ्को के द्वारा। इफ्को अर्थात Indian farmers fertiliser cooperative limited, इसने विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर नैनो यूरिया लिक्विड की पहली खेप किसानों के लिए भेजी है उत्तर प्रदेश में। ध्यान रखिएगा, उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति कनाडा के उच्चतम न्यायालय में प्रथम अश्वेत न्याय न्यायमूर्ति बने हैं? तो अश्वेत न्यायमूर्ति महमूद जमाल बने हैं, जो कि कनाडा के उच्चतम न्यायालय में प्रथम अश्वेत न्यायमूर्ति हैं। एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21 की रैंकिंग में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ? तो एनीमिया मुक्त राज्य की रैंकिंग 2020-21 में मध्य प्रदेश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, और इसमें ओडिशा जो है यह दूसरे स्थान पर रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 142, हाल ही में किस राज्य ने महिलाओं के टीकाकरण के लिए स्पेशल पिंक बूथ की शुरुआत की है? महिलाओं के टीकाकरण के लिए स्पेशल पिंक बूथ की शुरुआत उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा की गई है। हाल ही में चर्चित पुस्तक home in the world, home in the world के लेखक हैं। तो होम इन द वर्ल्ड के लेखक कौन है? आंसर हो जाएगा प्रोफेसर अमर्त्य सेन। प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने होम इन द वर्ल्ड नाम की पुस्तक लिखी है और यह नोबेल पुरस्कार विजेता भी है, यह अर्थशास्त्री हैं। ठीक है, इन्होंने अपना संस्मरण लिखा है होम इन द वर्ल्ड में। किस देश में बर्ड फ्लू का H one H ten N three strain से संक्रमित पहले व्यक्ति का मामला सामने आया है? तो यह है चीन में एच टेन एन थ्री। पता नहीं कितने वायरस प्रोड्यूस करेगा चाइना। हाल ही में किस अफ्रीकी देश में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा मिला है? तीसरा सबसे बड़ा हीरा मिला है बोत्सवाना में। ठीक है, बोत्सवाना एक अफ्रीकी देश है जिसमें दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा मिला है। हीरे, हीरे की खोज करने वाली कंपनी देवस्वाना ने बताया कि यह दस सौ अंठानवे कैरेट का है, टेन नाइन्टी एट कैरेट का है। अभी हाल ही में भारतीय मूल के कौन व्यक्ति माइक्रोसॉफ्ट के नए चेयरमैन बने हैं? माइक्रोसॉफ्ट के नए चेयरमैन जो है यह सत्य नाडेला को बनाया गया है। हाल ही में किसे डब्ल्यू एच ओ के वैश्विक वायु प्रदूषण व स्वास्थ्य तकनीकी सलाहकार समूह के मानद समूह नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा इसमें आ, मुकेश शर्मा। मुकेश शर्मा को आईआईटी कानपुर के ये फैकल्टी हैं, इनको मानद सदस्य बनाया गया है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं। राष्ट्रीय न्याय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा हैं। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 149 है, जून 2021 में व्यापार एवं विकास पर संयुक्त राष्ट्र संगठन अंकटाड की नई महानिदेशक कौन बनी है? तो नई महानिदेशक अंकटाड की बनी है रेबेका ग्रीनस्पैन। रे, रेबेका ग्रीनस्पैन, ठीक है, इनको अंकटाड की नई महानिदेशक बनाया गया है और यह कोस्टा रिको की रहने वाली है, कोस्टा रिको की अर्थशास्त्री हैं। आगे है वन फिफ्टी, पुलित्जर पुरस्कार से किस भारतीय मूल के पत्रकार को पुरस्कार मिलता है? पुलित्जर मिला है, सॉरी मिसप्रिंट है। पुलित्जर पुरस्कार में किस भारतीय मूल के पत्रकार को पुरस्कार मिला है? आंसर हो जाएगा मेघा राजगोपालन। मेघा राजगोपालन ये भारतीय मूल की महिला पत्रकार हैं, इनको पत्रकारिता जगत से संबंधित पुलित्जर पुरस्कार दिया गया है।
इन्होंने चीन के झूठ को उजागर किया था। चीन के डिटेंशन सेंटर कैंपों की सच्चाई इन्होंने दुनिया के सामने रख दी थी। इन्होंने सैटेलाइट तस्वीरों के जरिए बताया कि चीन कैसे लाखों उइगुर मुसलमानों को कैद करके रखा हुआ है। तो इस तरह से समाप्त होता है यह वीडियो भी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, साथ ही अपने लाइक और कमेंट्स ज़रूर दें। तो मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट वीडियो में bpsc aur Hum पे। धन्यवाद।